Hello friends, welcome to my channel foodwithsisters. आप सबको मेरी तरफ से और मेरी चैनल की तरफ से गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज मैं स्पेशली आपके लिए लाई हूँ rasmalaimodak. आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर 200 ग्राम पनीर लिया है, जिसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप कितनी बड़ी पीसेस में कट कर सकते हैं, हमें इसको वैसे भी पीसना है। ये मेरे पीसेस कट हो गए हैं, मैं इसे एक जार में ट्रांसफ़र कर दूँगी। और ट्रांसफ़र करने के बाद हमें इसे बिना कुछ डाले हुए इसको पीसना है और एकदम बिना लम्स वाला पीसना है। देखिए ये पिस गया है, मैं आपको स्पून से बताती हूँ। देखिए इस तरह से रहेगा, एकदम थिक रहेगा। इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे टू टेबल स्पून मिल्क लिया है, इसमें मैंने केसर डाल के रखा था। फिर हम इसमें थ्री टेबल स्पून इसमें शुगर ऐड करेंगे, जो पिसी हुई चीनी है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली rasmalaimodak है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और मुंह में रखते ही घुल जाते हैं। देखिए ये इस तरह से अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम एक पैन लेंगे। मैंने नॉन स्टिक पैन लिया है, उसमें मैंने वन टेबल स्पून घी डाला है। इसको थोड़ा सा हम गर्म होने देंगे। जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें जो बैटर हमने बनाया था वो हम इसमें डालेंगे। और जो गैस का फ्लेम है वो हमारा मीडियम ही रहेगा, हमें हाई और लो नहीं करना है। और इसे हल्के हाथ से चलाते हुए इसको मिक्स करना है। और ये बैटर को हमें लम्स फ्री बनाना है। और जैसे जैसे इसको चलाते रहेंगे ये धीरे धीरे थिक होता रहेगा। अब इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। मैंने इसमें डाला है हाफ कप मिल्क पाउडर डाला है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिल्क पाउडर भी थोड़ा मीठा होता, ऑलरेडी इसमें शुगर होता है तो उसमें हमने ज़्यादा शुगर ऐड नहीं किया है। जब हम बैटर बनाए थे तभी इसमें टेबल थ्री टेबल स्पून हमने शुगर ऐड किया था। अब इसको दिए हल्के हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, लम्स फ्री करेंगे। और जैसे जैसे बनता जाएगा इसका हल्का कलर येलो होता जाएगा क्योंकि हमने इसमें केसर डाला है। और देखिए चलाते चलाते ये इतना थिक हो गया है। अभी हम इसको थोड़ा और चलाएंगे और इसको थोड़ा जितना इसका पानी है वो हम एकदम सुखा देंगे ताकि हमारे modak अच्छे बने और एकदम सॉफ्ट बने। देखिए इस तरह से बन गया है ये। स्पैचुला की हेल्प से इसको ऐसे हल्के हल्के हाथ से दबा के इसको आप मिक्स करते जाइए ताकि इसमें लम्स बने ना बने। ये हमारा हो गया। अब हम गैस का गैस बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने रख देंगे। देखिए इस तरह से पूरा ठंडा हो गया है। आपको लग रहा होगा दाने दाने जैसा हो गया है। अब इसको हम एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। बड़े बाउल में ट्रांसफ़र करने के बाद इसमें थोड़े से हम इसमें चॉप ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। मैंने चॉप ड्राई फ्रूट्स में मैंने काजू और पिस्ता लिया है। मैंने एक काजू पिस्ता चॉप किया हुआ इसमें डाल दिया है। अब इसको हल्के हाथ से हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे, शायद आपको थोड़े से इसमें लम्स दिख रहे हों। अब हम इसको हल्के हाथों से थोड़ा सा इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि इसमें लम्स ना आ रहे हैं। देखिए इस तरह से जैसे मैं कर रही हूँ उस तरह से आपको इसको हल्के हाथों से मिक्स करना है। बस ये रेडी हो गया है। अब हमारा modak का सांचा लेंगे।
फिर हम थोड़ा सा घी लगा के इसको ग्रीस कर दिया है। अब मैं इसमें जो हमने जो मोदक का बैटर बनाया था वो हम इसमें डालेंगे। हल्का सा डाल के थोड़ा थोड़ा डाल के इसको अंदर पुश करेंगे ताकि इसके अच्छे से शेप ले ले। देखिए इस तरह से करना है। इस तरह से हमारा मोदक रेडी हो जाएगा। धीरे से हम ये साँचा खोलेंगे और देखिए हमारा मोदक का एकदम परफेक्ट मोदक रेडी हो गया है। ये बहुत ही टेस्टी होते हैं और इसको बनाने में हार्डली आपको 10 से 15 मिनट लगेगा। ये पहला मोदक है तो मैंने हल्का सा हाथ से सेट कर दिया है। मैं आपको एक दूसरा मोदक बना के दिखाती हूँ। सेम मैंने घी इसको थोड़ा सा लगाया है, घी से ग्रीस किया है। इसको मैंने बंद करके फिर से थोड़ा थोड़ा करके इसमें मैंने अंदर इसका मावा डाला है। ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, मुंह में घुल जाते हैं एंड खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। आप इसे झटपट बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से मेरा दूसरा मोदक भी रेडी है। ये एकदम परफेक्ट निकला है। देखिए इस तरह से बन गया है। देखिए इतने परफेक्ट बने हैं। इस तरह से मैं सारे मोदक बना के रेडी कर लेती हूँ। देखिए मेरे सारे मोदक रेडी हो गए हैं। इसका हल्का सा गार्निश करने के लिए मैं जो आ, केसर की एक एक जो लीफ होती है वो मैं ऊपर से सजाऊंगी। और आप ज़रूर इस मोदक को गणेश चतुर्थी पे बनाएं और अपने मेहमानों को खिलाएं और गणेश जी को भोग लगाएं। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।